हेलो फ्रेंड्स, आज को वर्कशॉप में हम series bulb के द्वारा किसी भी circuit को कैसे चेक करते हैं वो सीखेंगे और series bulb कैसे बनाते हैं वो भी आज हम सीखेंगे। तो series bulb के द्वारा हम circuit को चेक करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें series bulb बनाना होगा। तो मेरे पास एक हंड्रेड वाट का बल्ब है, एक होल्डर है जिसमें दो वायर लगा हुआ है और एक circuit जो आप देख रहे हो इसी को आज हम चेक करेंगे। और ये मेरे पास एक वायर है जिसमें टू पिन लगा हुआ है, आप किसी भी टू पिन ले सकते हो। एक टू पिन लेके उसमें दो वायर आप आसानी से लगा सकते हो और उससे भी बना सकते हो। हम उसके ऊपर का इंसुलेशन हटा लेते हैं और दोनों का एक एक वायर काट देते हैं, एक होल्डर का और इस टू पिन में जो वायर लगा हुआ है दोनों का एक एक वायर काट के और इसे हम फिक्स कर देंगे, सॉरी आपस में ज्वाइन करके टेप अच्छे से टेप मार देंगे। और टेप मारने के बाद ये मेरा series bulb का जो circuit है वो लगभग बन के कंप्लीट हो चुका है। एक्चुअली series bulb से हम देखते क्या हैं, एक्चुअली series, series bulb के द्वारा हम देखते हैं कंटिन्यूटी हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है circuit में, वही हम एक्चुअली चेक करते हैं। ये आप देख सकते हो हम क्या किए हैं, एक होल्डर है और एक टू पिन है जिसमें दो वायर लगा हुआ है, तो दोनों का एक एक वायर को काट दिए हैं और आपस में ज्वाइंट करके अच्छे से टेप चिपका दिए हैं और ये हमारे पास दो वायर बच चुका है। हम होल्डर में हंड्रेड वाट का बल्ब लगा दिए हैं। अब इसमें हम टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई देंगे। टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई देने के बाद हम इस दोनों वायर को जब हम टच करेंगे तो ये जलना चाहिए। आप देख सकते हो ये सिंपल तरीका से ये series circuit मेरा बन चुका है, series bulb. अब इसके द्वारा अब हम circuit को कैसे चेक करेंगे, चलिए अब मैं वो आपको दिखाता हूँ आगे। और series bulb के द्वारा यदि आप circuit को चेक करते हो तो आपको circuit के बारे में थोड़ा सा नॉलेज भी होना चाहिए। ये एक सिंपल सा चार्जिंग circuit है। इसमें जब ब्लैक वायर में जब हम टू ट्वेंटी वोल्ट एसी सप्लाई देते हैं तो इसके आउटपुट में ट्वेल्व वोल्ट डीसी आता है, पॉजिटिव निगेटिव। इसी circuit को मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा कैसे ये series bulb वर्क करता है। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं series bulb के द्वारा ही हमें circuit को क्यों चेक करना चाहिए। तो यदि आप series bulb के द्वारा circuit को चेक कर रहे हो और आपके circuit में शॉर्ट सर्किट कहीं पे हो रहा है, series bulb जलेगा, ग्लो अप करेगा। और यदि आप series bulb का यूज नहीं करते हो तो और इसमें डायरेक्ट टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई देते हो और आपका circuit शॉर्ट सर्किट कर रहा है तो आपके घर में जो फ्यूज लगा हुआ है वो जल सकता है या फिर एम सी बी ट्रिप कर सकता है या फिर circuit जो है और डैमेज हो सकता है। इसलिए आपको series bulb का यूज करना बहुत ही ज़रूरी है circuit को चेक करने के लिए। तो series bulb के द्वारा circuit को चेक करने से पहले हमें circuit के बारे में भी थोड़ा सा जानकारी होना चाहिए। एक्चुअली में circuit का जो कनेक्शन है वो किस तरीक़ा से किया गया है। यहाँ पे आप देखो ये जो दो ब्लैक वायर है इसमें टू ट्वेंटी वोल्ट का हम सप्लाई देते हैं इस circuit में। तो इसका circuit आप देख सकते हो कैसे है सबसे पहले। तो यहाँ पर जो आप दो ब्लैक वायर देख रहे हो तो हम किसी एक ब्लैक वायर को सबसे पहले चूज करेंगे और चूज करने के बाद उसका हम circuit देखते हैं। ये जो ब्लैक वायर यहाँ पे आया हुआ है यहाँ से इसमें कनेक्ट है और उसके बाद आप देखो यहाँ पे एक कंपोनेंट है जो कि एन टी सी है, निगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट। और यहाँ पे आप देखो ये कहीं पे कनेक्ट नहीं है, ये वायर ब्लैक वायर आया है एन टी सी के एक पॉइंट पे कनेक्ट है और एन टी सी का जो दूसरा पॉइंट है वो यहाँ पे है, यहाँ से लेके यहाँ पे दूसरा पॉइंट है एन टी सी का, इसका दूसरा पॉइंट यहाँ पे है। और एन टी सी का दूसरा पॉइंट में यहाँ पे आप देखो तीन पॉइंट, सॉरी ये ये तीन पॉइंट आपस में कनेक्ट है, पीछे की साइड आप देख सकते हो। और तीन जो कंपोनेंट है वो पहला, सबसे पहला जो है वेरिस्टर, ब्लू कलर का वेरिस्टर, उसके बाद पीला वाला कैपेसिटर, उसके बाद जो एक है और तीसरा वाला जो कंपोनेंट लगा हुआ है वो है इंडक्टर। यहाँ पे एनटीसी क्या होता है, वेरिस्टर क्या होता है, ये कैसे काम करता है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन मैं आपको इस circuit में ये सिर्फ इसका circuit कैसे चेक करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो ये तीनों जो है पैरेलल में लगा हुआ है, वेरिस्टर, कैपेसिटर और इंडक्टर। और ये एक्चुअली में कैसे काम करता है, इसका क्या वर्क है, वो मैं आपको अगले वीडियो में बता दूंगा। और दूसरा पॉइंट यहाँ पे आप देख सकते हो, दूसरा वायर जो आया हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हो, ये सबसे पहले यहाँ पे फ्यूज में लगा हुआ है। यहाँ पर फ्यूज की जगह पर रेसिस्टर लगा हुआ है, नहीं तो नॉर्मली यहाँ पे फ्यूज भी लगा हुआ रहता है। यदि हाई वोल्टेज आया तो ये जो फ्यूज है वो उड़ जाएगा। उसके बाद ये पॉइंट यहाँ पे आया हुआ है, सॉरी रेसिस्टर का दूसरा पॉइंट यहाँ पे आया हुआ है, यहाँ से यहाँ पे आया हुआ है और यहाँ से इस तरीका से यहाँ यहाँ आया हुआ है। आप देख सकते हो यहाँ पे आपस में कनेक्ट है। और ये तीनों जो है, ये तीनों भी वेरिस्टर का है, उसके बाद कैपेसिटर का है, उसके बाद इंडक्टर का है। ये तीनों इस टाइप से पैरेलल में लगा हुआ है। एक्चुअली में ये कैसे वर्क करता है वो मैं आपको अगले सर सॉरी अगले वीडियो में बता दूंगा, ता, ताकि आपको एक्चुअली में बहुत ही अच्छे से पता चल जाए। ये आपस में इसका जो एक एक पॉइंट है इस तरीका से तीनों पैरेलल में कनेक्ट है दोनों साइड से। ये जो आप ब्लैक कलर का इंडक्टर देख रहे हो इसमें बहुत सारा कॉइल जुड़ा हुआ है। ये जो है एक्चुअली circuit में फ्लक्चुएशन आता है तो उसको रिमूव करने के लिए लगा लगाया हुआ जाए लगाया हुआ रहता है ये कैपेसिटर और इंडक्टर। इस तरीके से यहाँ पर लगा हुआ है, यहाँ से लेके यहाँ पर ये पॉइंट आया हुआ है दोनों। और ये जो है ये रेक्टिफायर का circuit है। यहाँ के बाद जो आप चार डायोड देख रहे हो यहाँ पे आप रेक्टिफायर का circuit है, यहाँ से आप डीसी शुरू हो, हो जाता है। मतलब इतना दूर जो आप देख रहे हो इतना दूर ये अल्टरनेटिंग करंट का circuit है। यहाँ से आया सप्लाई, ये यहाँ पे गया, यहाँ से ये फ्यूज है यानी कि रेसिस्टर है, और ये इतना दूर जो है वो ओनली एसी का circuit है। तो चलिए मैं आपको इसे थोड़ा सा चेक करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके एक पॉइंट में लगा देंगे और यहाँ से आप सबसे पहले यहाँ पे लगाएंगे जहाँ पर वायर लगा हुआ है, फिर फ्यूज सॉरी रेसिस्टर के वन पॉइंट पर लगाएंगे, फिर रेसिस्टर के दूसरे पॉइंट पर लगाएंगे, फिर ये सारा जो circuit है इस तरीका से जब आप लगाओगे जो एक दूसरे से कनेक्टेड है जुड़ा हुआ है, तो आपको ये जो हंड्रेड वाट का बल्ब है वो जलना चाहिए। इसका मतलब आपका circuit सही है। एक्चुअली में ये यहाँ पे इसका कंटिन्यूटी चेक कर रहा है। ठीक ठीक से, सेम तरीका से यदि आप दूसरे circuit में चेक करते हो तो इसका जहाँ जहाँ पर circuit गया हुआ है, जहाँ जहाँ पर वायर गया हुआ है, वहाँ वहाँ पर आपका जो ये बल्ब है हंड्रेड वाट का बल्ब वो जलना चाहिए, मतलब कि आपका circuit सही है। जो आपने circuit देखा है इसमें दो लाइन देखा है, एज ए मैं आपको एग्जांपल दे के समझा रहा हूँ। एक जो लाइन देखा उसे हम पॉजिटिव मान लेते हैं और दूसरे को निगेटिव मान लेते हैं। हम आपको एग्जाम्पल सिर्फ दे के बता रहे हैं। तो आप सिंगल एक लाइन को जब आप चेक करोगे series bulb के द्वारा तो आपका हंड्रेड वाट का बल्ब जो है वो जलना चाहिए किसी भी पॉइंट पे। और दूस, दूसरे लाइन में भी ठीक उसी तरीका से चेक करोगे सीरीज में तो वो जलना चाहिए। और यदि एक एक लाइन में एक वायर को लगाते हो ये series circuit का और दूसरे लाइन में दूसरे वायर को लगा देते हो तो आपका तो आपका हंड्रेड वाट का बल्ब जो है वो नहीं जलना चाहिए। यदि आपका हंड्रेड वाट का बल्ब तभी जल रहा है, इसका मतलब आपके circuit में कहीं ना कहीं शॉर्ट सर्किट हो रहा है, तो वो आपको फाइंड आउट करना होगा। कहाँ पर शॉर्ट सर्किट हो रहा है वो आपको फाइंड आउट करके उसे रिमूव करना होगा।
तो ठीक है, आज की वीडियो में आपको इतना ही बताया, लेकिन इसके अगले वीडियो में आपको बहुत सारा चीज़ चेक करके दिखाऊंगा। इसमें जो जो कंपोनेंट लगा हुआ है वो कैसे वर्क करता है, उसका वर्क क्या है, मैं आपको सारा चीज़ बताऊंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।